आप जानते हैं, दुनिया में कई जगह पर बांधों के दरवाजे ऑटोमेटिक नहीं खुलते, बल्कि यहाँ पर काम करने वाले वर्कर को बाँध के दरवाजे को हाथों खोलना पड़ता है। तो आखिर इन बांधों में अपने आप खुलने वाले दरवाजे क्यों नहीं लगाए जाते? चलिए जानते हैं। बता दें कि ऑटोमेटिक दरवाजे बड़े बड़े बांधों में लगाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर अरबों टन पानी स्टोर होता है। यहाँ पर पानी का दबाव इतना ज़्यादा होता है कि कोई भी इंसान इसको मैन्युअली नहीं खोल सकता। इसीलिए यहाँ पर दरवाजे खोलने के लिए हाइड्रोलिक मोटर का इस्तेमाल होता है। लेकिन ऑटोमेटिक खुलने वाले इन दरवाजों को बनाने के लिए ज़्यादा पैसे, टेक्नोलॉजी और समय लगता है। इसीलिए किसी छोटी नदी या झील पर बने हुए बाँध में मैन्युअली गेट लगाए जाते हैं, जो कम खर्चे में जल्दी से तैयार हो जाते हैं, जिसको कोई भी इंसान खोल सकता है और कई बार पानी का दबाव ज़्यादा हो तो इनको लिफ्टिंग मशीन से भी खोला जाता है। क्या आप जानते हैं जापान एक ऐसा देश है जो भारत से सौ साल आगे है? तो चलिए जानते हैं कैसे। बता दें कि जापान देश में कार को सड़कों पर नहीं पार्क किया जाता, बल्कि यहाँ पर कार पार्किंग के लिए कुछ इस तरह के हाइड्रोलिक मशीन लगे होते हैं। इस हाइड्रोलिक मशीन में कई सारे फ्लोर होते हैं जो कार को हवा में उठाकर एक ही जगह पर कई सारी कार पार्क कर सकते हैं। वहीं जापान में कहीं जगह पर ऐसी भी सड़क है जहाँ पर सही स्पीड में कार चलाई आए तो आपको म्यूज़िक सुनाई देता है। और तो और, जापान पानी के नीचे समुद्र में एक ऐसा शहर बनाने जा रहा है जहाँ पर पाँच हज़ार लोग रह सके। यहाँ पर एक से बढ़कर एक सुविधा मौजूद होगी। वहीं जापान की ट्रेन इतनी सुरक्षित होती है कि यहाँ पर मोबाइल पेन और कॉइन जैसी चीज़ रख दो तो वह अपनी जगह से हिलेगी तक नहीं। दुनिया में घूमने की तीन सबसे खतरनाक जगह कमज़ोर दिल वाले लोग यहाँ पर नहीं जा सकते। इस लिस्ट में पहले नंबर पर आती है ट्रोल तुंगा नॉर्वे। ये बड़ी सी चट्टान पहाड़ से कई फीट बाहर निकली हुई है और यहाँ पर कोई भी सेफ्टी भी नहीं लगाई गई है। ये चट्टान ज़मीन से 700 मीटर ऊँची है और हर साल यहाँ पर काफ़ी लोग घूमने के लिए आते हैं। लिस्ट में दूसरे नंबर पर है माउंट हुआशन चाहना। वैसे तो चाहना में पहाड़ चढ़ने के लिए भी लिफ्ट लगाई गई है, लेकिन यहाँ पर कई ऐसी भी पहाड़ी है जहाँ पर लोगों के रोमांच के लिए पहाड़ों के किनारे लकड़ियों के ब्रिज बनाए गए हैं। तीसरे नंबर पर जीरेक बोल्डर, ये बड़ा सा पत्थर दो चट्टानों के बीच फंसा हुआ है, जो ज़मीन से हज़ारों मीटर की ऊंचाई पर है और लोग यहाँ पर फ़ोटो खींचने के लिए आते हैं। क्या आप जानते हैं, ट्रैम्पोलिन पार्क में चारों तरफ़ खिंचाव वाला कपड़ा और स्प्रिंग लगाई जाती है, जिससे यहाँ आने वाले लोग हवा में कलाबाजियाँ कर सके। और कई बार यहाँ पर लोग इतना ऊँचा उछल जाते हैं कि ऊपर की दीवार को भी छू लेते हैं। लेकिन ट्रैम्पोलिन पार्क में सारी चीज़ कपड़े से बने होने के बाद भी यहाँ पर लोगों के साथ होने वाली दुर्घटना बढ़ती जा रही है। तो आखिर ऐसा क्यों चलिए? जानते हैं, बता दे आजकल हर शहर में ट्रैम्पोलिन पार्क देखने को मिलते हैं और यहाँ पर बच्चों से ज़्यादा बड़े लोगों घूमने के लिए आते हैं और यहाँ पर कहीं लोगों को ट्रैम्पोलिन पर बिठाकर कुछ इस तरह से हवा में उछाला जाता है, वहीं लोगों को इस पर लेटाकर भी हवा में उछाला जाता है। लेकिन इन ट्रैम्पोलिन पर ज़्यादा ऊंचाई पर से कूदने और उछलने के लिए प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ती है। जो लोग पहली बार में ऐसा करने की कोशिश करते हैं, उनके हाथ पैर टूट सकते हैं।